हेलो दोस्तों, तो आज मैं लेकर के आया हूँ भारतवर्ष के कुछ प्रसिद्ध शहरों के नाम। यानी भारत के कुछ प्रसिद्ध शहर हैं जिनको पूरे दुनिया में जाना जाता है। तो उन शहरों के नाम को किस तरीके से आप इंग्लिश में लिखेंगे इस वीडियो में सीखेंगे। अगर आप लोगों को लिखने आता है तो इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, अगर आपको नहीं आता है तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। मैं इस वीडियो में 35 प्लस भारत के प्रसिद्ध शहरों का नाम इंग्लिश में लिखना सिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का। Names of some famous cities of India. Names यानी नामे, ऑफ यानी का, सम फेमस यानी कुछ प्रसिद्ध, सिटीज यानी शहरों, ऑफ यानी का, इंडिया यानी भारत। यानी इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि भारत के कुछ प्रसिद्ध शहरों का नाम। तो चलिए इंग्लिश में देखते हैं। कोलकाता, हिंदी में कोलकाता इस तरीके से लिखा जाता है और इंग्लिश में कोलकाता इस तरीके से लिखा जाता है। मुंबई, इंग्लिश में मुंबई इस तरीके, सॉरी हिंदी में मुंबई इस तरीके से और इंग्लिश में मुंबई इस तरीके से लिखा जाता है। चेन्नई हिंदी में इस तरीके से और चेन्नई इंग्लिश में इस तरह से लिखा जाता है। Delhi में, Delhi हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में Delhi लिखा जाता है। कानपुर हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में कानपुर इस तरीके से लिखा जाता है। लखनऊ हिंदी में इस तरह से और लखनऊ इंग्लिश में इस तरह से लिखा जाता है। वाराणसी हिंदी में इस तरीके से और इंग्लिश में बनारसी लिखा जाता है। हिंदी में इलाहाबाद इस तरह से और इंग्लिश में इलाहाबाद लिखा जाता है। हिंदी में आगरा इस तरह से और इंग्लिश में आगरा इस तरीके से लिखा जाता है। हिंदी में अजमेर इस तरह से और इंग्लिश में अजमेर इस तरह से लिखा जाता है। अयोध्या हिंदी में इस तरह से लिखा जाता है और अयोध्या इंग्लिश में इस तरह से लिखा जाता है। अहमदाबाद हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में अहमदाबाद इस तरीके से लिखा जाता है। जोधपुर हिंदी में इस तरह से लिखा जाता है और इंग्लिश में जोधपुर इस तरीके से लिखा जाता है। मथुरा हिंदी में इस तरीके से लिखा जाता है और इंग्लिश में मथुरा इस तरह से लिखा जाता है। लुधियाना हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में लुधियाना इस तरह से लिखा जाता है।
देहरादून हिंदी में इस तरह से लिखा जाता है और देहरादून इंग्लिश में इस तरह से लिखा जाता है। मैसूर हिंदी में इस तरह से और मैसूर इंग्लिश में इस तरह से लिखा जाता है। डिब्रूगढ़ हिंदी में इस तरीके से और इंग्लिश में डिब्रूगढ़ इस तरीके से लिखा जाता है। दार्जिलिंग हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में दार्जिलिंग इस तरीके से लिखा जाता है। गुवाहाटी हिंदी में इस तरीके से और इंग्लिश में गुवाहाटी इस तरीके से लिखा जाता है। ग्वालियर हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में ग्वालियर इस तरीके से लिखा जाता है। चलिए देखते हैं और कुछ वर्ड मीनिंग है जो कि भारत के प्रसिद्ध शहर हैं। तो ये रहा भारत के कुछ प्रसिद्ध शहर। इंदौर हिंदी में इंदौर इस तरह से और इंग्लिश में इंदौर इस तरीके से लिखा जाता है। हरिद्वार हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में हरिद्वार लिखा जाता है। हिंदी में त्रिवेंद्रम इस तरीके से और इंग्लिश में त्रिवेंद्रम त्रिवेंद्रम इस तरीके से लिखा जाता है। ये त्रिवेंद्रम लिखा है। जयपुर हिंदी में इस तरीके से और इंग्लिश में जयपुर इस तरह से लिखा जाता है। नैनीताल हिंदी में इस तरीके से और इंग्लिश में नैनीताल इस तरीके से लिखा जाता है। मुराहा, मुरादाबाद हिंदी में इस तरीके से और इंग्लिश में मुरादाबाद इस तरह से लिखा जाता है। पटना इस तरीके से हिंदी में और इंग्लिश में पटना इस तरीके से लिखा जाता है। नागपुर इस तरीके से हिंदी में और इंग्लिश में नागपुर इस तरह से लिखा जाता है। श्रीनगर हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में श्रीनगर इस तरीके से लिखा जाता है। रांची हिंदी में इस तरह से और रांची इंग्लिश में इस तरह से लिखा जाता है। उज्जैन हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश उज्जैन में इस तरीके से लिखा जाता है। शिमला आप हिंदी में इस तरीके से लिखेंगे और इंग्लिश में शिमला इस तरीके से लिखेंगे। गोरखपुर हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में गोरखपुर इस तरीके से लिखा जाता है। उदयपुर हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में उदयपुर इस तरह से लिखा जाता है। जौनपुर हिंदी में इस तरह से और इंग्लिश में जौनपुर इस तरीके से लिखा जाता है।
पिछले वाले वीडियो में मैं दुनिया के कुछ प्रसिद्ध देशों का नाम बतलाया हूँ, जैसे अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान, चीन, इंडिया। किस तरीके से आप इंग्लिश में लिखेंगे ये पिछले वाले वीडियो में इसी चैनल पे बतलाया हूँ। तो अगर आप लोगों को इंग्लिश में कुछ लिखने नहीं आता है, वर्ड मीनिंग याद नहीं है, ग्रामर नहीं आता है, किताब पढ़ करके उसका हिंदी मीनिंग निकालने नहीं आता है, यानी बुक रीडिंग नहीं आता है, ट्रांसलेशन नहीं आता है, तो इस चैनल पे आप लोगों को सब कुछ सीरीज बाय सीरीज सिखाया गया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के जो कुछ भी आपको नहीं आता है प्लेलिस्ट को देख करके उन पूरे प्लेलिस्ट के वीडियो को वन बाय वन करके देख सकते हैं। अगर आप लोग मुझसे जुड़ करके इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा सभी सोशल मीडिया का लिंक दिया गया है, आप लोग मुझको सभी जगह पे फॉलो कर सकते हैं। अगर कुछ मुझसे पूछना है तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे जुड़े, व्हाट्सएप पे जो कुछ भी आप पूछेंगे मेरा प्रयास रहेगा कि मैं उसका आंसर दूं। मिलता हूं मैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को और आप सभी के माता-पिता को हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद।